दिस इस अंकर चंद्र हिना, असिस्टेंट प्रोफिसर, सीमेज ग्रूप अफ इंस्टूशन अपट्रूशन, तोड़े माई टॉपिक इस हाव तू कनेक्ट इन प्रैक्टिकल अडीनो यूनो उसिंग वेरियस कंपोनेट्ट्टू लास्ट वीडियो में हमने ये देखा था क कि इस तरीके से हम अडीनो यूनो और उसके अलग-अलग कंपोनेट्स के साथ लाइक वियो मोटर्स और मोटर ड्राइवर अल्टू-9-8-N को हम किस तरह से आपस में एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, तोड़े इस वीडियो में हम प्राक्टिकल ही देखेंगे कि हम किस तरह से उन सारी कंपोनेट्स को आपस में खरते हैं, हमें कौन-कौन से कंपोनेट्स रिक्वार्मेंन्ट होते हैं, बेसिकली, ना फस्त, फिस बीस अर बेसिक पोनेट्स जो हमें रिकोर्ड हैं, पिटिकलर एक प्रोज़ेक बनाने क्लिए, त इस ल-2-9-8-N मोटर ड्राइवर, model second Arduino you know R3 microcontrollers third component हमारा bio motor that is battery operated motors and a fourth component that is 9 volt battery and next is jumper wire and next so हमने last में यह एक सरक्टी डियाग्राम मनाया था लास वीडियो में इसमें मैंने यह power connections यहां पेक लगा दिया है कि microcontrollers के अंदर में किस तरह से power connection देंगे पाके microcontroll itself on हो जाए after the programming यहां पे हमने data sheet लिख रखा है data sheet में हमने Arduino के pin को describe कर रखाया as well as connection of L298 motor drivers के pin को भी describe कर रखाया now first here we can see that the pin number 11 PWS pulse with modulator pin which can be connected directly to the ENA now ENA से connect करने पर इसके speeds को हम control कर सकते हैं now pin number 10 is connected to IN1 pin number 9 is connected to IN2 pin number 8 is connected to IN3 pin number 7 is connected to IN4 and pin number 6 is connected to ENB that is also a pulse with modulator तो इस connections यहां पे data sheet बना लें से हमें programming में आसानी होगी कि हम programming में जो है इसको easily variables को define कर पाएंगे बट चलिए आज हम एक model बना रखे हैं जिस models के तुरू इसका यह जो आप देख रहे हैं circuit diagram इस particular circuit diagram का हम जो है connections करके आज देखेंगे practically कि किस तरह से हम इन सारे components को आपस में connect करते हैं तो चलिए secondary camera हम आउन करते हैं और यह देखते हैं कि किस तरह से आपस में connect कर सकते हैं इन ब्राक्टिकल तो चलिए देखते हैं हमने एक setup बना रहा है यह setup हम आपको दिखाते हैं यह हमारा एक बुरा setup है जिसके अंदर में एक L298 motor driver ताथ में Arduino Uno microcontrollers और यहां पर दो हमारे bio motors लगे जहे हैं अगर आप इसको देखते हैं यहां पर एक battery and some jumper wires तो सबसे पहले हम connection देखते हैं कि किस तरीके से हम connect करते हैं bio motor with जो है हमारा connection bio motor with motor drivers के साथ और motor driver with Arduino Uno microcontroller के साथ तो हम सबसे पहले जो है यह microcontrollers Arduino Uno को connect कर देते हैं motor driver L298 के साथ में तो यह हमारा L298 motor driver के साथ connect हो जाएगा कर देख सकते हैं सब्सक्राइब कर ले रहे हैं और यह हमारा motor driver एंड अडिनो यूना देख सकते हैं इसको आप यह हमारा motor driver तो यह motor driver के अंदर में जो pin configuration होते हैं इसको अगर हम ऐसे बैक से देखें तो यहां पर आपको clear cut नजरा आएगा pin configuration जिसको हमने यहां data sheet में already defined कर रखा है that is a ENA here it is a pin दीख रहोगा आपको यहां पर यह ENA है यह IN1, IN2, IN3, IN4 और ENB as well as यहां पर output motor के लिए है output 1, output 2, output 3 now here we can see that L298 motor driver tell completely made in India brand होता है इसको अगर आप देख सकते हैं तो now next हम लोग इसकी बात करें तो यह motor drivers हमने देख लिया L298 N motor driver है इसको हम इस तरह से यहां पर देखें इसका power connections भी आपको देखेगा यह देख रहे हैं 5 volts ground and plus 12 volts clearly now अब इसका connections Arduino के pin के साथ करना है अब यहां पर देख रहा हूंग यह देखे 5 volts है ग्राउंड है and 12 volts है यहां पर clearly now this one is 12 volts this one is ground and this one is 5 volts clearly यहां पर आपको देख रहा होगा that is a EN B, ENA, IN1, IN2, IN3, IN4 and ENB now L298 and motor driver now इसको हम turn out करते हैं और इसका logical pin को देखते हैं यहां पर जो आप देख रहे हैं this is the logical pin यह हमारा सारा logical pin है that is a ENA, IN1, IN2, IN3, IN4 and ENB यह हमारा दो motor connections होगा यहां पर इस जगा पर यह दो नो connections होगे motor connections एक motor यहां पर एक motor यहां पर दो नो battery operation now here it is a we can see that the power supply that is 12 volt ground and 5 volt नव अब इसका connection Arduino के साथ करना है तो this is microcontroller, इस microcontroller में आपको सारे pin देख रहा होगे that is a pin 0, pin number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो basically इसके अंदर में total 13 pin होते हैं total number of 14 pins होते हैं यह हमारे पास कुछ jumper wire था जिसको हम connections के लिए use करेंगे यह कुछ jumper wire था जिसको हम connections के लिए use में राएंगे now here it is one of the type of jumper wire this one इसको हम लोग बोलते हैं male female jumper wire तो इसकी connectivity सबसे पहले हम लोग जो है यहाँ पे कर देते हैं motor driver के साथ तो यह हमारा motor driver है और इसके साथ हम attach करते हैं इसको इन pins को तो यह हमारा हो गया in a in in one in two in three और इन को हम आपस में connect कर देते हैं इस तरीके से दो pin खाली रहे हैं तो यह एक और jumper wire लेते हैं दो पिन का और इसको भी हम आपस में यहाँ पे connect कर देते हैं तो इस से हमारे सारे jumper wire यहां connect हो गए logical spins के अंदर में अब इन जंपर वायस के connections को हमको Arduino के साथ connect करना है हम अपने data seats को देखते हैं मेरे data seats में सबसे पहले pin number 11 connected है ENA तो here it is ENA यह blue वाला ENA है तो हम इसको pin number 11 से connect कर देते हैं इसको हम सबसे पहले जो है pin number 11 से connect कर देते हैं here it is connect the pin number 11 यह pin number 11 से हमने connect कर दिया now next हमारा जो है यह second number pin IN1 यह IN1 is connected to pin number 10 तो इसको next हमने pin number 10 से connect कर दिया वासा difficult है connection बट और हम से ध्याम से करना है connection यह pin number 8 9 10 11 11 11 और 10 से हमने इसको connect कर दिया यह यह पर इस तरीके से 10 और 11 से इसको हमने connect कर दिया after that next pin जो हमारा है उसको connect करना है तो 10 और 11 से connect होने के बाद हमने next pin जो connect करना है that is a number यहां पर next है 9 9 के बाद हमने connect करना है 8 से 8 connect हो गया 9 and here it is we can connect it the 8 after that next हमारा है 7 and 6 तो यह हमारा हो गया pin number that is IN4 तो IN4 यहां connect हो गया pin number that is a 7 और यह हमारा 7 से connect हो गया और after then the last one is that is pin number यह हमारा pin number 6 से connect हो गया तो यहां पर clearly देख सकते हैं कि pin number 11 से ले करके 6 तक हमने इस सारे pins को use कर लिया now next connections is power supply unit तो हम इसके लिए यह इस तरह का एक connection बना रखे हैं इस तरह का मैंने connection बना रखा कि इसको power से कैसे करना है तो basically red वाला जो है plus power में जाता है तो इसको हम plus 12 वोल्ट में red को plus 12 वोल्ट में डाल देते हैं यह हमारा plus 12 वोल्ट है तो यहां पर हमने red का connection input कर दिया plus 12 वोल्ट में तो लूस कर लेते हैं यह हमारा red हो गया plus 12 वोल्ट जाली यह हमारा red हो गया plus 12 वोल्ट और इसके बाद next हमारा है minus यानी ground voltage तो हम ground voltage के लिए इसको connect कर लेते हैं यहां पर यह black वोल्ट है तो हम black वोल्ट है तो भी थोड़ा सा release कर देते हैं और black वाले में हम इसको connect कर लेते हैं यह हमारा black वाले में connection हो गया तो यह हमारा ground voltage हो गया, that is minus, भी कह सकते हैं, और यह हमारा ground हो गया, now, in according to our circuit diagram, हम लोग जो है, grounds में से एक pin निकालते हैं, और जो pin हमारे adino-unos के ground में चला जाता है, तो हमने एक pin यहां से निकाल रखा है, जो adino-unos के ground में हम input कर देते हैं, इसके ground pin में हम जाके attach कर देते हैं, तो इस तरफ हमारा देखिए power section है, इस तरफ से हमारा एक power section है, तो इस power section में हम इसके ground pin में इसको attach कर देते हैं, यह हमारा power section दिख रहा होगा इस तरब carino के microcontrollers में तो यह हमारा b in है और इसके भड़ा next to the ground है तो हम यहां पब огрाउंड मेचको attach कर देते हैं तो यह मेरा एक connection है पूरा हो गया अब हमने सटफ कनेक्शन हमें लिधान देना है कि how To Connect the להיות motors that is a battery operated तो ये हमने यहाँ पर एक बियो मोटर एटाच कर रखा है एक सेट अप बना रखा है जहाँ पर हमने u शुकियो मोटर को लगा रखा है कि यह दिश्वी को बियो मोटर को कणेक करने के लिए हमें connections यहां से वह इस सरद से होने connections One को out किया हुआ है यहां आट कर लेते हैं गया, that is output 1 and output 2, इसको आपस में हम इस तरह से connect कर देते हैं, और यह हमारा हो गया, next to, इसको connect कर दिया, now, here it is, we can connect it to the bio motors, हम motors, यह तरह का DC motors है, विसमें इसको connect कर देते हैं, यह connections stable हो गया, bio motors एक का, now, second one, हमें एक, दो jumper wire, और लेना होगा, यह, this is the male type, यह दो jumper wire हम और लेते हैं, और इसको भी हम connect कर देते हैं, यहाँ पे, यह दोनों pins के अंदर में, motor drivers के इन दोनों pin में, हम इसको भी connect कर देते हैं, आपस में, now, here we can, screw को हमने tight कर लिया, इस तरीके से यह screw और यह screw को भी हमने tight कर दिया, now, next, यह हमारा setup त्यार हो गया, और इसको हम जो है, फिर next, इसके साथ connect कर लेते हैं, इस तरीके से इसको भी होंके, bio motor के साथ connect कर देते हैं, तो, now, यह हमारा एक setup पुरा त्यार हो गया, जिसमें, यह हमने इस दोनों bio motors को आपस में, motor drivers के साथ connect कर दिया, clearly, now, next work हमारा बसता है, अब after that, this connection, तो, यह connections का use हम तब करेंगे, यह हमारा belly jacket है, जब हम power supply connect करेंगे, अडिनों के अंदर, but at that time, हम battery यहां पर रखे हुए हैं, तो, battery connections अभी हमें नहीं देना है, because, पहले हम इसमें programming करेंगे, तो, इस तरीके से जो है, यह practically connections हो गया, यहां पर दो bio motors है, जो आपस में यह इस तरह से connect है, एक bio motors, दो bio motors, now, next हमारा, यहां पर motor drivers से connection हो गया, next हमारा adino unit से connection हो गया, तो, यह सारे component आपस में connect हो गया, clearly, तो हम यहां पर देख सकते हैं, यह जो हमारा circuit diagram है, basically, इस circuit diagram थे, accordingly, यह सारा चीज connect हो गया, तो, इस वीडियो में इतना ही, हमारे वीडियो को subscribe करें, हमारे channels को subscribe करें, वीडियो को like करें, next वीडियो में हम, इसके अंदर किस तरह से programming की जाती है, हम अडिनो के environment को, यानि अडिनो ID, Integrative Development Environment जिसका है, उसको open करके, यह देखेंगे कि किस तरीके से इसके अंदर programming की जाती है, और programming के थूँ, हम motor drivers के थूँ, programming के थूँ, इन दोनों अलगलव motors को अलगलव तरीके से control करें, Once हमने अगर motor control करना सीच लिया, तो हम समझिए कि एक तरह से rover design कर रहे हैं, कि complete rover design हो जाएगा, basically जितने भी rover design के जाते हैं, हमारे robotics के अंदर में, वो इस तरह के ही connections का use किया जाता है, और different different type of motors use किया जाते हैं, जैसे हम DC motors use कर रहे हैं, कहीं पर stapper motor use किया जाते हैं, कहीं पर gear with, without gear motors use किया जाते हैं, bio motor inbuilt, जिसके अंदर gears है, but without gears भी यूज किया जाते हैं, depend upon the conditions की किस तरह का conditions होता है, robotics के अंदर में, हमें किस तरह के requirements की ज़रत करती है, और इसके बाद यहाँ पर connection आ जाता है, that is a USB connection, हम इसमें USB connection देने के बाद, इस तरीके से इसको connect कर देते हैं, और after that, हम ID integrated development environment open करके और programming करते हैं, तो next video में हम इसे देखेंगे, कि किस तरह से हम इसको programming करते हैं इसमें, और motors को अलग-अलग तरीके से control करते हैं, thank you for this video.